नमस्कार बच्चों, कक्षा दस, एक्सरसाइज 6.2 का प्रश्न पाँच हम करने जा रहे हैं। प्रश्न है, आठ सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड ए बी खींचिए। ए को केंद्र मानकर चार सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त तथा बी को केंद्र लेकर तीन सेंटीमीटर लंबा एक त्रिज्या का एक अन्य वृत्त खींचिए। प्रत्येक वृत्त पर दूसरे वृत्त के केंद्र से स्पर्श रेखाओं की रचना कीजिए। <clears throat> तो बच्चों, ये हमारा प्रश्न है, लेकिन इसके लिए हमें सबसे पहले आठ सेंटीमीटर की एक <clears throat> का एक रेखाखंड खींचना है। तो बच्चों, इस तरफ को हमारे पास थोड़ी जगह कम है, इसलिए हम इस कागज को थोड़ा सा घुमा लेते हैं और इसके बीच में हम ये है शून्य और ये है आठ। तो ये सबसे पहले हमने आठ सेंटीमीटर का एक रेखाखंड ए बी, जिसको हमने नाम दिया था ए बी, ये आठ सेंटीमीटर का हमने एक रेखाखंड खींचा है। अब हमने क्या करना बच्चों, देखिए पहला स्टेप था ए को केंद्र मान के चार सेंटीमीटर त्रिज्या का और बी को केंद्र लेकर तीन सेंटीमीटर का एक वृत्त खींचना है। तो सबसे पहले हम प्रकार लेंगे और चार सेंटीमीटर त्रिज्या खोलेंगे। देखिए ये हमने प्रकार ली और इसे हमने चार सेंटीमीटर खोला है। ठीक है बच्चों, फुट्टे की मदद से हमने देखिए इसको चार सेंटीमीटर खोला है और ए को त्रिज्या मानकर हमने चार सेंटीमीटर का एक वृत्त बनाना है। तो ये हमने ए को त्रिज्या मानकर चार सेंटीमीटर का एक वृत्त बना दिया। ठीक है बच्चों, इसका मतलब ए से लेकर इस बिंदु तक जो त्रिज्या आ गई वह आ गई चार सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसको हम लिख लेते हैं यहाँ पे, यह है चार सेंटीमीटर। इसके बाद बी को केंद्र मानकर तीन सेंटीमीटर त्रिज्या खोलनी है। तो अब हम तीन सेंटीमीटर त्रिज्या खोलेंगे।
देखिए, ये तीन पर पिन रखकर और हम पूरे तीन सेंटीमीटर के त्रिज्या हमने प्रकार की मदद से, फुट्टे की मदद से खोली है। बी को केंद्र मानेंगे, यानी बी पर रखेंगे प्रकार की पिन और इस प्रकार से हमने एक वृत्त बी को केंद्र मानकर तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का यह वृत्त बनाया है। यह है तीन सेंटीमीटर। आइए अब हमें बच्चों क्या करना है देखिए। प्रत्येक वृत्त पर दूसरे वृत्त के केंद्र से स्पर्श रेखाओं की रचना कीजिए। अब बच्चों सबसे पहले देखो ये बड़ा वृत्त है, हमने बी बिंदु से इस वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ खींचनी है। आपको पता है ना स्पर्श रेखाएँ कैसे खींचते हैं। सबसे पहले जिस बिंदु से, आप भूल जाओ कि यहाँ पर एक वृत्त है, आप सिर्फ ये याद रखो कि यहाँ पर सिर्फ एक बिंदु है, इस बिंदु से हमने इस वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ खींचनी है। तो आपको याद होगा क्या स्टेप्स थे। सबसे पहले इसका हम क्या लेते हैं, लंब समद्विभाजक लेते हैं। तो देखिए ए पर केंद्र लिया, आधी से ज्यादा कंपास खोलनी है, एक चाप ऊपर और एक चाप नीचे लगानी है। उतनी ही त्रिज्या के साथ बी पर केंद्र रखा, एक चाप ऊपर एक चाप नीचे लगानी है। अब हम क्या करेंगे बच्चों, स्केल की मदद से इन दोनों चापों के प्रतिच्छेदी बिंदुओं को आपस में ज्वाइन करेंगे, लेकिन हमें सिर्फ इस प्रकार से ही इनको ज्वाइन करना है डॉटेड लाइन से, क्योंकि असल में हमें ये लाइन की बाद में ज्यादा जरूरत है नहीं, तो इसलिए डॉटेड लाइन लगाई है। ये यहीं आएगी इस बिंदु पर, ठीक है। तो ये आ गया इसका मध्य बिंदु, ए बी का मध्य बिंदु, ठीक है बच्चों। तो अब क्या स्टेप था याद है आपको, इस मध्य बिंदु को मान लेते हैं एम। तो आपको याद होगा एम पर केंद्र मानते थे और चाहे बी तक चाहे ए तक खोलकर एक हम वृत्त बनाते थे इस प्रकार से, ठीक है बच्चों। अब बच्चों ध्यान से देखना, जो मैं कहने जा रहा हूँ आप बड़े ध्यान से समझना। यह वृत्त आपके पहले वाले वृत्त को दो बिंदुओं पर काटता था, इस बी बिंदु को उन दो बिंदुओं से ज्वाइन कर देंगे। हम मान लेते हैं कि ये जो पहले वाला वृत्त है, इसको इस हरे वाले वृत्त ने दो बिंदुओं पर काटा, इनके नाम लिख दो P और Q। तो B को P और Q से ज्वाइन कर दो। ये हमारे पास फुट्टा है, B को P के साथ ज्वाइन कर दो और B को Q के साथ भी ज्वाइन कर दो। तो बच्चों, यह BP और BQ इस वाले वृत्त पर B बिंदु से दो स्पर्श रेखाएँ हो गईं। साथ ही साथ ही हमें A बिंदु से इस वाले वृत्त पर भी दो स्पर्श रेखाएँ खींचनी है। इसके भी स्टेप वही है, लंब समद्विभाजक लेंगे AB का, वो तो यही आएगा M, M से लेकर वृत्त बनाएँगे वो यही आएगा हरे वाला। अब यह हरे वाला वृत्त इस ऑरेंज वृत्त को देखिए दो बिंदुओं पर टच कर रहा है। इनके नाम लिख दो आप आर और एस। तो ए बिंदु को आर बिंदु से ज्वाइन कर दो और इधर ए बिंदु को एस बिंदु से ज्वाइन कर दो। तो ये ए आर और ए एस इस वृत्त पर ए बिंदु से दो स्पर्श रेखाएँ हो गईं। तो बच्चों हम क्या लिखेंगे? बीपी और बीक्यू तथा ए आर और ए एस, ए एस स्पर्श रेखाएँ हैं। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से हमने यह प्रश्न कर दिया है। देखिए कितने सारे कलर्स की मदद से हमने इसे करने का प्रयास किया है ताकि आपको आसानी से यह समझ आ सके, परंतु आपने ये सारा ही काम पेंसिल से करना है। हम पेंसिल का प्रयोग वीडियो में इसलिए नहीं करते क्योंकि आपको उसे दिखाई नहीं देगा, इसलिए आपने यह सारा ही काम पेंसिल से करना है। आशा करता हूं हमारी यह मेहनत आपको समझ आई होगी और यदि आप इस प्रश्नावली के अन्य प्रश्नों को समझना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहां पर अन्य प्रश्नों को देखकर, उनके वीडियोस को देखकर उन्हें अच्छे से समझ सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।